हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel A N success point में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम gk के मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हे राम फिल्म के निर्देशक कौन हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए कमल हसन। और ये फिल्म 2000 ईस्वी में कमल हसन के द्वारा निर्देशित फिल्म थी। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, कमल हसन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। राज कपूर ने पहली बार किस फिल्म में काम किया? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इंकलाब। और 1935 ईस्वी में उन्होंने इंकलाब फिल्म में काम किया जब वे महज 11 साल के थे। तो याद रखिएगा, इंकलाब फिल्म में काम किए थे राज कपूर, वो भी 1935 ईस्वी में जब वे महज 11 साल के थे। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। आधे अधूरे के लेखक कौन है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी मोहन राकेश। मोहन राकेश आधे अधूरे के लेखक हैं। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। ग्रैंड कली बांध किस नदी पर है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए कोलंबिया नदी पर। कोलंबिया नदी पर ग्रैंड कली बांध है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। और ये अमेरिका में है, याद रखिएगा अमेरिका में है और कोलंबिया नदी पर है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। उर्वशी किनकी कृति है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी रामधारी सिंह दिनकर का। रामधारी सिंह दिनकर का उर्वशी कृति है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। चार मीनार कहाँ स्थित है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए हैदराबाद। हैदराबाद में चार मीनार स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, हैदराबाद। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। नौका दौड़ किस राज्य का अनोखा आयोजन है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी केरल। केरल राज्य का नौका दौड़ अनोखा आयोजन है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तानसेन संगीत समारोह कहाँ मनाया जाता है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी ग्वालियर। और इस संगीत समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के बेहत नामक गांव में मनाया जाता है। याद रखिएगा, इस संगीत समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के बेहत नामक गांव में मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मेरा अंतिम उद्देश्य प्रत्येक के आंख से आंसू पोंछना होगा, यह कथन किसका है?
सही आंसर है ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू का है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। गंगोत्री किस राज्य में है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तराखंड। और यह धार्मिक स्थल उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में है। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में है गंगोत्री। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सिद्धपुर में रुद्र महाकाल के मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी जय सिंह। जय सिंह ने सिद्धपुर में रुद्र महाकाल के मंदिर का निर्माण करवाया था। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, जय सिंह ने। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। उत्तराखंड में तपोवन कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी ऋषिकेश। ऋषिकेश में स्थित है तपोवन। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। मानव हृदय में कक्षों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी चार। मानव हृदय में कक्षों की संख्या चार होती है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। केदारनाथ में किसका मंदिर है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए शिव। शिव का मंदिर है केदारनाथ में और यह मंदिर उत्तराखंड राज्य में है। याद रखिएगा, उत्तराखंड राज्य में है केदारनाथ मंदिर और वो शिव का मंदिर है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। कुतुब मीनार किस राज्य में है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी दिल्ली। दिल्ली में स्थित है कुतुब मीनार। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। कांडला बंदरगाह किस राज्य में है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी गुजरात। गुजरात राज्य में कांडला बंदरगाह है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, गुजरात में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील पर बांध का निर्माण किसने करवाया? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी स्कंदगुप्त ने। स्कंदगुप्त ने गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील पर बांध का निर्माण करवाया था। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, स्कंदगुप्त ने। और यह पर्वत गुजरात राज्य में है, गुजरात राज्य में है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। लाई हारोबा किस राज्य का मुख्य पर्व है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए मणिपुर। मणिपुर राज्य का लाई हारोबा मुख्य पर्व है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, मणिपुर। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। मालदीव की राजधानी कहाँ है?
सही आंसर है इसका ऑप्शन सी माले। माले राजधानी है मालदीव की। मालदीव की राजधानी माले है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। किस शासक के काल को संगमरमर का काल कहा जाता है? राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी शाहजहां। शाहजहां के काल को संगमरमर का काल कहा जाता है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मालदीव किस महादेश का देश है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन डी एशिया। एशिया महादेश का देश है मालदीव। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। नाटो का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए ब्रुसेल्स। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स है और यह एक सैन्य गठबंधन है जिसका पूरा नाम नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन होता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। नाटो की स्थापना कब की गई? राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की स्थापना की गई थी। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अटाला मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी इब्राहिम सरकी ने। इब्राहिम सरकी ने अटाला मस्जिद का निर्माण करवाया था। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। और यह उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले में है जिसका निर्माण इब्राहिम सरकी ने करवाया था। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। राष्ट्रीय यूनानी संस्था कहाँ स्थित है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए बेंगलुरु। बेंगलुरु में राष्ट्रीय यूनानी संस्था स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, बेंगलुरु में। तो फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और हमारे साथ इसी तरह से बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।